नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, मैं पारुल सेलर आज आपको कक्षा पाँच में विषय हिंदी पढ़ाऊंगी। विद्यार्थी मित्रों, आपने यातायात चित्रपाठ में यातायात के साधनों की जानकारी प्राप्त की। यातायात के साधनों के अलावा चित्रपाठ में बगीचे का दृश्य भी है। बगीचे का चित्र और यातायात के साधनों से आप परिचित हो गए होंगे। हम फिर एक बार यातायात के साधनों को देखेंगे। तो चलो हम यातायात के साधनों को देखते हैं। विद्यार्थी मित्रों, यह है स्कूटर, टांगा, बैलगाड़ी, ऑटो रिक्शा, हवाई जहाज, वैन, मोटरबोट, नाव, यात्री गाड़ी, मेट्रो ट्रेन आदि यातायात के साधन है। यह चित्रपाठ में यातायात के साधनों के अलावा बगीचे का दृश्य भी दिखाई दे रहा है। बगीचे में गुड़हल, गेंदा, सूरजमुखी आदि फूल दिखाई दे रहे हैं। विद्यार्थी मित्रों, अब हम पाठ्यपुस्तक में दिए गए अभ्यास के प्रश्न को समझेंगे। तो चलो हम अभ्यास के प्रश्न को समझते हैं। चित्र को देखकर फूलों के नाम की सूची बनाइए। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पे चित्र में बहुत सारे फूल दिखाई दे रहे हैं। आपको इसके नाम अपनी नोटबुक में लिखने हैं। प्रश्न दो, चित्र में नहीं है ऐसे फूलों की सूची बनाइए। यहाँ पे बहुत सारे चित्र में फूल नहीं दिखाई दे रहे, जैसे कि कमल, तो हमें ऐसे फूलों की सूची बनानी है। प्रश्न तीन, चित्र देखकर यातायात के साधनों की सूची बनाइए। चित्र में जो यातायात के साधन दिखाई दे रहे हैं उसके नाम लिखने हैं। प्रश्न चार, उन यातायात के साधनों के नाम बताइए जो चित्र में नहीं है। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पर बहुत सारे ऐसे यातायात के साधन हैं जो नहीं दिखाई दे रहे हैं, तो आपके, आपको ये नाम लिखने हैं, जैसे कि बैलगाड़ी, ऊँटगाड़ी आदि।
प्रश्न पाँच, आपने जिन यातायात के साधनों के नाम लिखे हैं उन्हें नीचे दी गई तालिका में वर्गीकृत कीजिए। तालिका नंबर एक, दो पहियों वाले साधन, तीन पहियों वाले साधन, चार पहियों वाले साधन और चार से अधिक पहिए वाले साधनों के नाम आपको लिखने हैं। तालिका नंबर दो, सड़क पर चलने वाले यातायात के साधन, हवा में उड़ने वाले यातायात के साधन और पानी में चलने वाले यातायात के साधन के नाम आपको यहाँ पर लिखने हैं या फिर अपनी नोटबुक में लिखें। प्रश्न छः, नीचे दिए गए टिकट का चित्र देखकर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पर दो टिकट दिए गए हैं, एक है रेल का और दूसरी है बस का। विद्यार्थी मित्रों, देखिए यह रेल का टिकट है। रेल का टिकट बस तरह हमें रेल में नहीं मिलता। रेल का टिकट हमें रेलवे स्टेशन से लेना पड़ता है। देखिए रेलवे का टिकट कहाँ से कहाँ तक का है, आपको देखकर बताना है। टिकट का किराया यहाँ दर्शाया गया है, आप बताइए टिकट में कितना किराया लिखा है। रेल के टिकट में यहाँ पर इस टिकट का दिनांक दर्शाया गया है। कौन सी तारीख का यह टिकट है, यह पढ़कर आपको बताना है। विद्यार्थी मित्रों, यह बस का टिकट है। बस कंडक्टर हमें बस का टिकट देता है। टिकट देखिए, यह टिकट कहाँ से कहाँ तक का है, आपको देखकर बताना है। बस टिकट में कितना किराया दर्शाया है, यह देखकर आपको बताना है। बस और रेल के अलावा कहाँ कहाँ टिकट लगता है, यह आपको बताना है।
प्रश्न सात, नीचे दिए गए चित्र का अवलोकन करके भेद स्पष्ट कीजिए। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पर चित्र नंबर एक और चित्र नंबर दो दिए गए हैं। ये दोनों चित्र में से आपको भेद ढूंढने हैं। जैसे कि पहले चित्र में छोटे लड़के का चित्र पूरा है और दूसरे चित्र में छोटे लड़के का चित्र आधा है। इस तरह आपको चार से पांच भेद ढूंढने होंगे। विद्यार्थी मित्रों, यह प्रश्नों के उत्तर आपको आपकी नोटबुक में लिखने हैं। विद्यार्थी मित्रों, आशा रखती हूँ कि अभ्यास के एक से सात प्रश्नों के उत्तर आपको समझ में आ गए होंगे। तो यह प्रश्नों के उत्तर आपको अपनी नोटबुक में लिखने होंगे। ओके, तो बहुत जल्दी हम फिर मिलेंगे। तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखिए। आओ जो।